हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच जामुन है और एक, दो, तीन तीन चेरी है। अगर मुझे फलों की कुल संख्या जाननी है तो मुझे क्या करना चाहिए? क्या मुझे पाँच जमा तीन करना चाहिए या मुझे पाँच घटा तीन करना चाहिए? मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को रोकें और इसके बारे में सोचें। फलों की कुल संख्या जानने के लिए मैं पाँच जामुन से शुरू करता हूँ और उसमें मैं तीन चेरी जोड़ देता हूँ। तो अगर मैं पाँच में तीन को जमा करूँगा तो मुझे फलों की कुल संख्या मिल जाएगी। पाँच जमा तीन क्या होता है? तो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ आठ फल हो जाएँगे। अगर हम पाँच घटा तीन करते तो उसका क्या मतलब होता? चलिए फिर से पाँच फलों से शुरू करते हैं। अगर हम इनमें से तीन घटा दें तो इसका मतलब है हमने इन पाँच फलों में से तीन फल निकाल दिए। तो तीन फल निकाल देते हैं, एक, दो, तीन। अब हमारे पास कितने फल रह गए? सिर्फ़ दो। तो पाँच घटा तीन होता है दो। तो अगर हम कहें कि हमारे पास पाँच जामुन है और तीन चेरी हैं तो फलों की कुल संख्या जानने के लिए हम जमा करेंगे। और अगर मैं कहूँ कि मेरे पास पाँच जामुन हैं, लेकिन उसमें से मैंने तीन खा लिए तो मेरे पास कितने जामुन रह जाएँगे, इसे निकालने के लिए हम पाँच में से तीन घटाएँगे। इसका मतलब मेरे पास दो जामुन रह जाएँगे।